हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे नालंदा विश्वविद्यालय, जो उस समय का तक्षशिला के बाद दूसरा सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय माना जाता है। इसकी स्थापना 450 ईस्वी में सम्राट कुमारगुप्त ने करवाई थी। यह कला का एक अद्भुत नमूना है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस विश्वविद्यालय में 300 कमरे, सात बड़े बड़े कक्ष और अध्ययन के लिए नौ मंजिला एक विशाल पुस्तकालय था, जिसमें एक साथ तीन लाख किताबों से भी अधिक मौजूद रहती थी। इतिहास के अनुसार नालंदा विश्वविद्यालय में एक धर्मगुंज नाम की लाइब्रेरी थी। इसका मतलब सत्य का पर्वत से था। लाइब्रेरी में नौ मंजिलों में तीन भाग थे, जिनका नाम रत्नारंजक, रत्नोधि और रत्नासागर थे। छात्रों को literature, astrology, psychology, law, astronomy, science समेत कई विषयों में पढ़ाया जाता था। इस विश्वविद्यालय में कई महान विद्वानों ने पढ़ाई की थी, जिसमें मुख्य रूप से हर्षवर्धन, धर्मपाल, धर्मकीर्ति, नागार्जुन आदि नाम शामिल हैं। नालंदा में सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि कोरिया, जापान, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया, ईरान, ग्रीस, मंगोलिया समेत कई दूसरे देशों के छात्र भी पढ़ाई के लिए आते थे। इस विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों का चयन मेरिट के आधार पर होता था और यहाँ छात्रों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी। एक समय में दस हजार से ज़्यादा विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करते थे और सत्ताईस सौ से ज़्यादा अध्यापक उन्हें शिक्षा देते थे। तुर्की शासक Bakhtiyar Khalji ने नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगवा दी थी। कहा जाता है कि विश्वविद्यालय में इतनी पुस्तकें थी कि पूरे तीन महीने तक यहाँ आग लगी रही। उसने अनेक धर्माचार्य और बौद्ध भिक्षु मरवा डाले। विश्वविद्यालय को जलाने के पीछे जो वजह बताते हैं, उसके अनुसार एक समय Bakhtiyar Khalji बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गया। उसके हकीमों ने इसका काफ़ी उपचार किया, पर कोई फायदा नहीं हुआ। तब उसे नालंदा विश्वविद्यालय के आयुर्वेद विभाग के प्रमुख आचार्य राहुल श्रीभद्र जी से उपचार कराने की सलाह दी गई। उसने आचार्य राहुल को बुला लिया तथा इलाज से पहले शर्त लगा दी कि वह किसी भी हिंदुस्तानी दवाई का सेवन नहीं करेगा। उसके बाद उसने कहा कि अगर वह ठीक नहीं हुआ तो आचार्य की हत्या करवा देगा। अगले दिन आचार्य उसके पास कुरान लेकर गए और कहा कि कुरान की पृष्ठ संख्या इतने से इतने के बीच पढ़ लीजिए, आप ठीक हो जाओगे। उसके बाद Bakhtiyar Khalji ने कुरान को पढ़ा और वह ठीक हो गया। उसको खुशी नहीं हुई। उसको बहुत गुस्सा आया कि उसके हकीमों को इन भारतीय वैद्यों का ज्ञान श्रेष्ठ क्यों है। बौद्ध धर्म और आयुर्वेद का एहसान मानने के बदले उसने ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगवा दी। उसने हजारों धर्माचार्य और बौद्ध भिक्षु मरवा डाले। Bakhtiyar Khalji के ठीक होने की जो वजह बताई जाती है वह यह है कि वैद्यराज राहुल श्रीभद्र ने कुरान के कुछ पृष्ठों के कोनों पर एक दवा का अदृश्य लेप कर दिया था। जब खिलजी ने थूक के साथ कुरान के पेज पलटे तो वह दवा को भी साथ चाट गया, जिससे वह ठीक हो गया। तो ये था कुछ इतिहास नालंदा विश्वविद्यालय का। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना व वीडियो को लाइक व शेयर कर देना।